तो मैंने देख ली है Kapil Sharma की zwigato movie, पर क्या तुम्हें पता है कि ये मूवी कैसी है? इस मूवी को हमें थिएटर में देखनी चाहिए या फिर ओटीटी पे वेट करना चाहिए? ये बात तुम डिसाइड करना मेरी इस रिव्यू को देखने के बाद। तो इसके मोटा मोटी ऊपर ऊपर की स्टोरी की बात कर लेते हैं। तो इस मूवी में अपना Kapil Sharma ने रोल प्ले किया है एक डिलीवरी बॉय का, जहाँ की हमें इसके ट्रेलर को देखकर ये लगता तो है कि ये मूवी सिर्फ एक डिलीवरी बॉय के ऊपर बेस्ड होने वाली है, पर भाई वैसा बिल्कुल नहीं है। ये मूवी बस उस डिलीवरी बॉय के स्ट्रगल को ही नहीं दिखाती, ये उसके घर के स्ट्रगल को भी दिखाती है कि आखिर एक मिडिल क्लास आदमी कैसे अपने पैसे को मैनेज करता है, कैसे अपने घर को चलाता है, कैसे कैसे उसके लाइफ में दिक्कतें आती हैं और कैसे कैसे वो जिंदगी जीता है। और ये फिल्म भी बस उसी के बारे में है, एक मिडिल क्लास फैमिली की स्ट्रगल दिखाती है हमें। अब देखो, इसी तरह की मूवीज बहुत सारी बन चुकी है, दिखाने का क्या है, बहुत लोग दिखा देते हैं, पर भाई बात ये आती है कि क्या वो अच्छे तरीके से दिखाए हैं। तो अगर इस मूवी की बात करें तो इस अच्छे तरीके से दिखाने वाली चीज को इस मूवी ने बहुत ही अच्छे तरीके से मैनेज किया है। इस मूवी ने अपने कैमरा एंगल्स को इतने ज्यादा सीन्स में इतने ज्यादा सेकी रखा है और उस सेकी सीन्स के वजह से हमें ये समझ में आता है कि एक मिडिल क्लास आदमी की जिंदगी भी कहीं एक जगह पे स्टेबल नहीं है, वो भी बहुत ज्यादा इधर उधर हिलते रहती है। और इसके सेकी कैमरा एंगल्स हमें उसी चीज को दिखाने के प्रयास कर रहे थे और मैं अगर तुम्हें सच बताऊं तो वो प्रयास इनका कामयाब हुआ है। कलर ग्रेडिंग थोड़ी येलोइश रखने की कोशिश की है, जिसे कि हम ज्यादातर उस वक्त दिखाते हैं जब हमें कहीं पे किसी गरीब को दिखाना हो। मूवी में ज्यादा गाने नहीं है, मुश्किल से दो गाने हैं, एक बीच में आता है और एक एंड में, और जो बीच में आता है वो मूवी का फ्लो बिल्कुल खराब नहीं करेगा, वो बल्कि तुम्हें मूवी से और ज्यादा कनेक्ट करेगा, क्योंकि उसके बोल ऐसे हैं जिसे कि जब तुम फील करोगे तो वो मूवी तुम्हें और भी ज्यादा फील होने लगेगी। मूवी की स्टोरी टेलिंग इतनी ज्यादा दमदार है कि भाई तीन तीन मिनट के सीन सिर्फ चले जा रहे होंगे बस एक ही जगह के, और तुम उन तीन तीन मिनट के सीन्स को बिना बोर हुए बस एंजॉय करोगे। भाई अगर तुम्हें मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो इस दो घंटे की मूवी को जो कि इतना स्लो चली थी, भाई किसी को स्लो लगी ही नहीं। मूवी की स्टोरी टेलिंग ने थिएटर के सारे ऑडियंस को अपने अंदर घुसा लिया था। मेरे हाथ में रखा हुआ कोल्ड ड्रिंक भाई गर्म हो चुका था और मुझे ध्यान भी नहीं था कि मैं कुछ खा भी रहा हूँ या फिर कुछ पी भी रहा हूँ। मैं तीन तीन मिनट के सीन्स में घुसा हुआ हूँ और बस मूवी को एंजॉय किए जा रहा हूँ। और मैंने इस मूवी को देखते वक्त एक और बहुत बढ़िया चीज गौर किया था, इसके सेट डिजाइन को। भाई इसका सेट डिजाइन इतना ज्यादा परफेक्ट है कि ऐसा लगता ही नहीं कि ये मूवी एक सेट में बनी है। ऐसा लगता है कि किसी एक मिडिल क्लास फैमिली के घर में जाके इसके सारे सीन शूट किए गए हैं, जो कि तुम मिडिल क्लास ना होते हुए भी अगर इस मूवी को देखोगे तो भाई तुम एक मिडिल क्लास वाला फील ले लोगे। मूवी में बहुत ज्यादा अच्छाइयां हैं, जैसे कि इसके कास्टिंग डायरेक्टर का काम, जिन्होंने कि बहुत अच्छे अच्छे एक्टर्स को कास्ट किया है, ऐसे एक्टर्स को कास्ट किया है जो कि इस कैरेक्टर के लिए बिल्कुल परफेक्ट साबित हो गए हैं। इसके लीड रोल यानी कि अपने Kapil Sharma और Shahana Goswami, Shahana Goswami का तुम कैरेक्टर देखोगे तो भाई अपने कैरेक्टर को उन्होंने इतनी ज्यादा परफेक्टली पोर्ट्रे किया है कि मैं तुम्हें क्या ही बताऊं। ऐसा लगेगा कि कोई मिडिल क्लास लड़की है जो कि आके यहाँ पे एक्टिंग कर रही है। एक्टिंग दोनों के ही गजब के हैं, पर दिक्कत यहाँ पे एक ही आ जाती है कि अपने Kapil Sharma ने रोल प्ले किया है एक बिहारी या झारखंडी का, और इस जगह पे उन्होंने बिहारी एक्सेंट को ट्राई किया है, जो कि उतना ज्यादा तो नहीं हमें कन्विंसिंग लगता है, बट फिर भी मैनेज किया जा सकता है क्योंकि मूवी में उतने ज्यादा डायलॉग्स नहीं है। मूवी बस एक सिंपल बीजीएम पे चली जाती है, जो कि बस तुम सीन्स को देखकर उसमें घुसे पड़ रहे होगे बिना डायलॉग्स के। और अगर मैं तुम्हें अपना ओपिनियन बताऊं तो कम बजट में बहुत अच्छे से यूटिलाइज किया है इस मूवी ने अपने पैसों को। इसकी स्टोरी बहुत ही ज्यादा दमदार है, उससे ज्यादा दमदार इसकी स्टोरी टेलिंग है और साथ ही साथ इसके सेट डिजाइन मुझे बहुत ज्यादा पसंद आए हैं। और अगर मैं बात करूं इस मूवी को रेट करने की, तो भाई पांच में से साढ़े चार स्टार मैं देना चाहूंगा इसे, आधा स्टार मैं काट रहा हूँ थोड़े से Kapil Sharma की एक्टिंग को लेकर और उनके एक्सेंट को लेकर। बाकी ये मूवी बिल्कुल ज्यादा दमदार है और मैं तुम्हें ये हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ कि अगर तुम मूवी को देखने जा रहे हो तो फुल फैमिली को लेकर जाओ, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एंजॉय करोगे। इसका एंडिंग देखकर तुम और तुम्हारी फैमिली एक सुकून से थिएटर से मुस्कुराते हुए निकलोगे। तो अगर जा रहे हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना, और अगर तुमने देख लिया है तो वो भी कमेंट करके जरूर बताना कि आखिर तुम्हें कैसे लगी। और हाँ, अगर ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर मुझसे पर्सनली कनेक्ट होना चाहते हो या फिर इस वीडियो के ब्लूपर्स देखना चाहते हो तो मैं इंस्टाग्राम पे जरूर आ जाना। और हाँ, देखते रहना AR Says.